हेलो एबरिवन आज मैं बनाऊंगी पाल्टीची बिस्किट से पेड़े पेड़े बनाने के लिए मैंने पांच रुपे वाले चार बिस्किट के पैकेट लिये हैं बिस्किट को खोल लेंगे सारे पिस्किट निकाल लिये हैं मैंने बिस्किट के छोटे शक्रे टुपड़े कर लेंगे बिस्किट जल्दे पिस जाएंगे जितने बिस्किट एक बार आसानी से जार में आ जाएं उतने ही पीजने है आधी बिस्किट तोड़ लिए है मैंने अब इसमें डालेंगे चार हरी लाइची अब इसमें डालेंगे चीनी चीनी चमज से नापके डालेंगे चीनी डालने के लिए मैंने मेजरिंग इस्पून का इस्तमाल किया है आप इस्टील की छोटे चमज भी ले सकते हैं जिस चमज से हम खाना खाते हैं पांच टेबल स्पून चीनी डाल दी है मैंने चीनी आप स्वाद के अनुसार भी ढाल सकते हैं जार का धकन बंद करेंगे और सभी चीजों को बारिक पीस लेंगे आधे बिस्किट पीस लिए हैं मैंने एक परतन में निकाल लेंगे और बागी बचे हुई बिस्किट भी पीस लेंगे सारे बिस्किट पिस गए हैं चन्नी में चान लेंगे पेड़े बनाने के लिए मैंने देसी खी लिया है और दूद लिया है दूद को उबाल के रूम टेंपरेचर पे ठंडा कर लेंगे घी को चम्मस से नाप के डालेंगे एक साथ जादा घी ना डालें पांच टेमिल स्पून घी डाल दिया है मैंने हाथों को साफ पानी से धूलेंगे और घी को अच्छे से मिक्स करेंगे जरूरत पढ़ने पर ही और घी या दूद का इस्तमाल करेंगे थोड़ा सा मिश्रू लेंगे और मुठी में बांद के देखेंगे लगा है पीड़े बन जाएंगे इसलिए मैंने इसमें दूद का इस्तमाल नहीं किया है दो बड़ी लाइची लेंगे और इनके बीज निकाल लेंगे हाथों पे थोड़ा सा गी लगाएंगे थोड़ा सा मिक्स लेंगे और गोल शेप देंगे इस तरह से ये देखिए गोल करेंगे और हतेली से हलके हाँ से दबाएंगे ये देखिए पेड़े की शेप देदेंगे इस तरह से दो-तिन दाने इलाइची के लगा देंगे इसके उपर ये देखिए पेड़ा बन गया है इसी तरह से बागी की पेड़े में बना लेंगे गोल करेंगे हतली से दबा देंगे हलके से और इसके बीच में इलाइची के दाने लगा देंगे सारे पेड़े बन गए हैं पेड़ो को थोड़ी देर के लिए फ्रीज में रख देंगे सेट होने के लिए पीड़ों को मैंने 15 मिनट के लिए प्रीज में रख दिया था पीड़े सैट हो गए हैं एक पीड़ा तोड़के दिखाती हूँ मैं ये देखिए पीड़े अच्छे से सैट हो गए हैं सॉफ्ट बने हैं 20 रूपय के बिस्किट से 340 ग्राम पीड़े बने हैं अगर आपको रैसिपी पसंद आई है वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और वीडियो के नीचे दिए गए लाटन के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है